यहाँ खेत में फसल लहलहाए, सम्मान से किसान भी मुस्काए। यहाँ बिजली से हर घर जगमगाए, विकास की प्रवाह में मन हरसाए। शिक्षा है, रोजगार है, विकास की बयार है, सड़क है, अस्पताल है, चाहे खुशियों की बहार है। बिना संगीत के ही थिरके है पाँव, है स्वर्ग से सुंदर gaongiraw, सुखी संपन्न है अपना gaongiraw. है स्वर्ग से सुंदर gaongiraw, सुखी संपन्न है अपना gaongiraw.
किसान भाई बहनों जोहार। gaongiraw कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूँ किशन अग्रवाल। किसान भाई बहनों, झारखंड में प्राय सभी प्रकार की खेती हर मौसम में हमारे किसान भाई करना शुरू कर चुके हैं और इस समय हमारे झारखंड के किसान भाई बहनों के खेतों में मकई लगी हुई है और ख़ासकर इस मौसम में मकई की कीमत भी बाज़ारों में काफ़ी अच्छी मिलती है। और हमारा उद्देश्य भी यही रहता है कि प्राय सभी मौसम में जो कुछ भी यहाँ खेती हो सकती है उसकी जानकारी अपने किसान भाइयों को लगातार करवाते रहें। तो आइए आज हम आपको मक्का की खेती के बारे में जानकारी करवाने जा रहे हैं। जानकारी देने के लिए आज हमारे स्टूडियो में उपस्थित हैं डॉक्टर सुनील कुमार, जो बिरसा कृषि विश्वविद्यालय कांके रांची में अनुवांशिकी एवं पौधा प्रजनन विभाग में कनीय वैज्ञानिक सह सहायक प्राध्यापक हैं। डॉक्टर सुनील कुमार जी, आपका हमारे स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
किसान भाइयों को जोहार, नमस्कार।
डॉक्टर सुनील कुमार जी, ये बहुत ही अच्छा मौसम है, बहुत ही अच्छा समय है कि हम अपने झारखंड के किसान भाई बहनों को मक्का की खेती के बारे में जानकारी करवाने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आप हमारे झारखंड के किसान भाई बहनों को ये बताएँ कि झारखंड में मक्का की खेती की क्या संभावनाएँ हैं।
बिल्कुल सही प्रश्न आपने किया। मकई को हम लोग अभी देख रहे हैं भविष्य के फसल के रूप में। ऐसा हम इसलिए कहते हैं कि ये भविष्य का फसल है, क्योंकि इसका हम सालों भर उपज ले सकते हैं, सालों भर इसकी हम खेती कर सकते हैं। दो महीना केवल जाड़ा में दिसंबर और जनवरी छोड़ करके सालों भर इसकी बुआई कर सकते हैं।
और बात रह गई कि हम जो हमारा तीन मौसम है, गर्मा, रबी और खरीफ, तो सबसे ज़्यादा जो हम इसका उत्पादन करते हैं झारखंड के परिवेश में वो खरीफ से करते हैं। लेकिन चूँकि पानी की कमी और के अभाव में हम रबी और गर्मा का फसल कम कर पाते हैं। लेकिन जिन किसान भाइयों के पास पानी की उपलब्धता हो वो ज़रूर गर्मा मकई लगाएँ, क्योंकि गर्मा मकई में खर पतवार कम होता है, कीड़ा मकोड़ा कम लगते हैं और खरीफ के तुलना में इसकी उपज क्षमता लगभग दुगनी है। तो किसान भाइयों, हम लोग सोच ले, अगर हमारे पास पानी की व्यवस्था है तो हम ज़रूर गर्मा मकई लगाएँ। एक बात मैं और बता देना चाहता हूँ कि गर्मा मकई का जो स्वाद है वो हमारा खरीफ फसल के जो मकई है उसके स्वाद से कुछ ज़्यादा भिन्न नहीं है। लेकिन चूँकि कुछ लोगों का कहना है कि बरसात वाले जो मकई है उसका जो टेस्ट है वो कुछ ज़्यादा अच्छा होता है, ऐसी कोई बात नहीं है। ये बात चूँकि वैज्ञानिकों ने प्रूफ किया है कि हर सीज़न का मकई का स्वाद लगभग एक जैसा होता है। चूँकि गर्मा मकई में होता क्या है कि कम पानी मिलने के कारण थोड़ा सा दाना सूखापन होने के कारण टेस्ट में अंतर थोड़ा सा लगता है, लेकिन ऐसा वैसा कोई बात है नहीं।
थोड़ा थोड़ा कमी आती है। जी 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 जी। डॉक्टर साहब, अभी आपने मकई की खेती के बारे में बहुत ही बढ़िया से विस्तार से जानकारी दिया और थोड़ा जो हमारे मन में भी ये जो शंका चल रहा था, और ये प्रैक्टिकली बात है जो आपने बताया अभी, बरसात, गर्मी और जाड़ा, ये तीनों सीज़न में जो मकई आता है उसमें थोड़ा सा उसके स्वाद और टेस्ट में अंतर आता है, जैसा कि आपने बता भी दिया कि किस कारण से थोड़ा सा कम बेसी होता है, क्योंकि अलग अलग सीज़न का अलग स्वाद मिलता है, ये बात सही है।
ये बात सही है।
हाँ।
चूँकि बरसात का मकई में मकई का जो बीज है उसमें पानी का मात्रा ज़्यादा होता है, तो ये देखा गया है कि पानी का मात्रा जहाँ ज़्यादा होगा, मॉइस्चर जिसको बोलते हैं हम लोग, तो उसका टेस्ट बढ़ जाता है।
जी बिल्कुल। हाँ। अभी डॉक्टर साहब, गर्मी का मौसम चल रहा है और गर्मी भी तेज़ पड़नी शुरू हो चुकी है, तो आपसे ये जानना चाहेंगे कि अभी जो हमारे झारखंड के किसान भाई मकई की खेती कर रहे हैं, उन्होंने अपने खेत में मकई की बुआई कब किया होगा?
देखिए, गर्मा मकई लगाने का जो सही समय है वो हम लोग फरवरी महीना का दूसरा सप्ताह, दूसरा तीसरा सप्ताह से फरवरी भर लगा सकते हैं। ऐसे तो कहा गया है और जो हम लोग एक्सपेरिमेंट करके, यानी जो हम लोग अपने बिरसा कृषि विश्वविद्यालय से अनुसंधान करके देखा गया है कि इसकी खेती, इसकी जो बुआई है हम लोग अप्रैल महीना में भी कर सकते हैं, लेकिन अप्रैल महीना में बुआई करने से होता क्या है, इसको हम लोग भुट्टा के रूप में ही ले सकते हैं। और चूँकि ये पकते पकते हमारा जुलाई महीना चला जाता है तो उस समय जब हम फसल की कटाई करेंगे तो उस समय हमें थोड़ा सा दिक्कत होता है। इसलिए हम ऐसा समय से इसको लगाएँ ताकि बरसात आने के पहले हमारा फसल का कटाई होगा। इसलिए सबसे अच्छा जो समय होता है वो पंद्रह फरवरी से लेकर के पंद्रह मार्च तक अगर हम गर्मा वाला मकई लगा दें तो वो बेहतर होता है और उसको कटाई छटाई चाहे स्टोरेज में कोई परेशानी नहीं होती है।
अभी भी बहुत सारे किसान ऐसे हैं जो पिछात अगात बुआई करते हैं, तो किसी के साथ बहुत सारी तरह की समस्या रहती है। तो अभी भी देर नहीं हुआ है, जो छोटे स्तर पर भी किसान गर्मा मकई लगाना चाहते हैं तो अभी भी वो लगा सकते हैं। डॉक्टर साहब, एक बात किसी भी प्रकार की खेती के लिए बहुत ही ज़रूरी है, खेत की जुताई। तो आपसे ये जानना चाहेंगे कि जब हमारे किसान भाई और ख़ासकर इस गर्मी के मौसम में, और आपने बताया कि 15 फरवरी के बाद से गर्मा की खेती करनी चाहिए, और आप देखते होंगे कि बरसात ख़त्म होने के बाद अब जब जाड़ा शुरू होता है और जाड़ा भी जब ख़त्म होने लगता है तो मट्टी काफ़ी तेज़ी से सूखने लगती है। वैसे हालत में चाहे वो ट्रैक्टर से हो चाहे फिर वो हल बैल से, खेत की जुताई करना बहुत ही थोड़ा मुश्किल होता है। तो आप ये बताइए कि गर्मा मकई के लिए खेत की जुताई की किस तरह से व्यवस्था करनी चाहिए और कैसी व्यवस्था करनी चाहिए जिससे कि अच्छी तरह से उस गर्मा मकई की उपज हो सके।
कोई भी खेत तैयार करने के लिए जब हमारा खेत थोड़ा सा नरम हो, अगर नरम नहीं रहता है तो हम लोग उम्मीद करते हैं कि उस समय एक बार फरवरी के महीना में या मार्च के महीना में एक बार बारिश आ जाती है। तो जैसे बारिश हुआ दो तीन दिन के बाद हम उसको अच्छी से कम से कम दो से तीन बार जुताई कर लें। ट्रैक्टर अगर है तो दो बार, अगर हल है तो दो से तीन बार जुताई करके, और कोशिश करना है कि उसमें एक हेक्टेयर में कम से कम दस टन गोबर खाद दे करके अंतिम जुताई करना है। गोबर खाद देने से दो फायदा होता है, चूँकि हमारा जो गर्मा मकई है, चाहे कोई भी मकई हो, वो हमारा ज़मीन से ज़्यादा से ज़्यादा उर्वरक का दोहन करता है, ज़्यादा से ज़्यादा हमारा जो हमारा मट्टी के अंदर जो पौष्टिक तत्व है उसको ज़्यादा से ज़्यादा वो दोहन करता है, खींचता है। तो इसीलिए गोबर खाद देना ज़रूरी है। गोबर खाद देने से फ़ायदा होता है कि हमारा मट्टी का जो पोरोसिटी है, माने मट्टी के अंदर जो छिद्र है और मट्टी में जो पानी को सोखने का क्षमता है वो गोबर देने से बढ़ जाता है।
उसके अलावा उसमें जो ह्यूमस का मात्रा, इसको हम लोग बोलते हैं, जो ह्यूमस एक तरह का रसायन होता है जो मट्टी को बांधे रखता है और हमारा फसल को वो पौष्टिक तत्व प्रदान करता है। इसलिए अगर जिस खेत में मकई अगर हम करते हैं तो साल में हर साल कम से कम एक हेक्टेयर में दस टन गोबर दे करके अंतिम जुताई कर देना चाहिए।
जी।
उसके बाद एक चीज़ और ध्यान रखने योग्य बात है कि जब हम मकई लगाते हैं तो उस समय आप देखे होंगे कि जैसे ही ज़मीन सूखता है तो चूँकि हमारा झारखंड परिवेश में दीमक का प्रकोप रहता है, चूँकि लाल मट्टी है और अम्लीय मट्टी है तो उसमें दीमक का प्रकोप होने से क्या होता है कि जैसे ही पौधा सूखता है तो उसका सेलू सेलुलोज खाने के लिए दीमक उस पर अटैक करता है और हमारा वो जड़ से अटैक करता है, जड़ को खाता है और धीरे धीरे पौधा हमारा सूख जाता है। तो इसलिए जिस समय हमारा अंतिम जुताई कर दे उस समय 18 से 20 केजी हम लोग क्लोरोपाइरीफॉस नामक जो 10 परसेंट पाउडर है उसका अंतिम जुताई के समय दे करके तब हम खेत तैयार करके तब हम उस पर मकई या कोई भी अन्य फसल लगाएँ तो जो हमारा दीमक से मरने की जो संभावना है वो कम से कम हो जाएगी और गोबर देने से जो पानी धारण करने की क्षमता है वो बढ़ जाएगी, तो उससे हमारा पौधा स्वस्थ रहेगा और पौधा को जल आपूर्ति अच्छा तरह से होता रहेगा।
डॉक्टर सुनील कुमार जी, मकई के बारे में कहा जाता है या बहुत सारे ऐसे फसल हैं जिसके बारे में कहा जाता है कि वो मेड़ पर लगाए जाते हैं, और अक्सर ये भी देखा जाता है कि मकई का जो बीज है मेड़ बना करके उसके ऊपर लगाए जाते हैं, जिससे कि जो उसका टहनी हो, उसका जड़ है, मजबूती से मट्टी को पकड़ सके और टहनी उसका ज़्यादा से ज़्यादा मोटा हो सके, जिसमें कि एक एक पौधा में कम से कम आपने देखा होगा कि तीन से चार चार मकई निकलते हैं। इसके बारे में थोड़ा बताते हैं आप।
बिल्कुल, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। मकई का जड़ चूँकि सुपरफिशियल होता है, कहने का मतलब ये ज़मीन के ऊपर ही रहता है, तो बरसात में हम जब लगाएं तो मेड़ बना कर के लगाएं और गर्मी में या रबी में लगाएं तो वो लाइन खींच कर लगाएं, यानी गड्ढा।
जी।
जैसे मेड़ बनाने पे क्या होता है, जो गड्ढा हो जाता है उस गड्ढा पर हम गर्मा वाला और रबी वाला लगाएं और बरसात में मेड़ के ऊपर लगाएं। और इसमें एक बात ध्यान देने योग्य बात यह है कि जैसे हमारा फसल 25 से 30 दिन का हो जाए, निकौनी करने के बाद उस पर मिट्टी चढ़ा देना चाहिए। मिट्टी चढ़ाने से होता क्या है कि जो इसका ऊपरी जड़ है, जो चूँकि जड़ इसका ऊपर ही ज़्यादा निकलता है, तो वो कमज़ोर ना रहे और हमारा पौधा मजबूत रहे, उसको सपोर्ट मिल जाए, वो हला वगैरह हाँ उस हवा वगैरह से वो गिरे नहीं।
जी बिल्कुल। मिट्टी को पकड़ के रखना चाहिए। हाँ।
क्योंकि अगर हमारा पौधा एक बार झुक जाता है तो फिर उसमें हमारा जो बाली लगता है वो कमज़ोर होगा और इससे हमारा उपज घटने की संभावना रहती है।
डॉक्टर साहब, ये जो हमारे प्रश्न का आपने बहुत अच्छी तरीके से जवाब दिया, क्योंकि इस तरह की व्यवस्था नहीं होने से, खासकर मेड़ नहीं बनाने से, और आपने जैसा कहा कि जड़ ऊपर से निकलता है और मिट्टी बरसात में या किसी भी मौसम में ढीली हो जाती है, तो हवा के बौछार से या पानी के बौछार से पेड़ गिर जाता है, पौधा गिर जाता है, तो इससे एक तरह से नुकसान कहा जा सकता है।
बिल्कुल सही बात।
हाँ डॉक्टर साहब, यह भी जानना ज़रूरी है, जब मकई की खेती की बारे बात कर रहे हैं तो किन किन प्रभेदों का हमारे किसान भाइयों को खासकर झारखंड के परिप्रेक्ष्य में चयन करना चाहिए?
बहुत अच्छी सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है और किसान भाई इस पर विशेष ध्यान देने की बात है, क्योंकि मार्केट में किसान जाते हैं, उसमें कई तरह का वो विज्ञापन देख करके वो अपना वैरायटी लेकर के आते हैं और ठगा महसूस करते हैं। तो हमारा बिरसा कृषि विश्वविद्यालय अपने अनुसंधान से कई वैरायटी जो निकला हुआ है उसका टेस्टिंग किया है। तो उसमें पहले तो हम ये बता देना चाहते हैं कि मकई एक तरह का नहीं, पांच तरह के मकई होते हैं। पहला एक हाइब्रिड होता है। अगर हाइब्रिड की बात करें तो उसमें अगर किस्मों की बात करें तो उसमें Q P M one, Q P M two और शक्तिमान पाँच लगा सकते हैं। एक और अच्छी वैरायटी है शक्ति एक लगा सकते हैं। और दो वैरायटी और है जो मार्केट में अवेलेबल है, उसमें है विकास मक्का फोर्टी फाइव और विवेक फिफ्टी वन। ये पाँच छः हाइब्रिड किस्में लगा सकते हैं। अगर हम कंपोजिट की बात करें, जिसको हम लोग साधारण मक्का कहते हैं, उसमें हम सुवान एक लगा सकते हैं, सुवान दो लगा सकते हैं। ये सब मैं जो भी वैरायटी बता रहा हूँ वो आप किस्में आपको दुकान में उपलब्ध हैं। उसके बाद एक किस्म आता है मीठा मकई का, जिसका भी काफ़ी प्रचलन है। बड़े बड़े शहरों नहीं, छोटे छोटे शहरों में भी इसका बहुत तेज़ी से इसका फैलाव हो रहा है। और ये भुट्टा जो साधारण भुट्टा अगर पाँच रुपये एक भुट्टा बिकता है तो ये भुट्टा आपको दस से पंद्रह रुपया एक पीस बिकता है। तो उसमें आप तीन चार जो किस्में हैं उसको लगा सकते हैं। उसमें एक मिष्टी किस्म है, उसमें एक है गोल्डन हनी है, एक है माधुरी है, ये सब किस्में को आप लगा सकते हैं। इसके अलावा भी एक और मकई है जिसको हम लोग शिशु मकई कहते हैं, जिसको बेबी corn कहते हैं। चूँकि ये सब मकई पहले होता नहीं था, लेकिन अब किसान भाई चूँकि जागरूक हो गए हैं, बहुत लोग अभी लगाना शुरू किए हैं। तो उसमें बेबी corn में एक वैरायटी है एच एम पाँच और एक हमारा बिरसा कृषि विश्वविद्यालय से निकला हुआ वैरायटी है, उसका नाम है बिरसा बेबी corn एक। ये सब आप किसमें लगा सकते हैं। इसमें फ़ायदा क्या है कि ये 50 से 55 दिन में आपको हो जाएगा और ये वैसा मकई है जिसको आप जिससे अंगुली के बराबर होता है। फर्टिलाइजेशन से पहले, माने निषेचन के पहले इसको तोड़ देना है। और इस मकई का हम सलाद के रूप में, सब्जी के रूप में, अचार के रूप में व्यवहार करते हैं। बड़े-बड़े होटलों में इसका सूप बनता है और ये कॉस्टली बिकता है। और एक पौधा से आपको चार पाँच भुट्टा मिलेगा। और सबसे प्लस पॉइंट ये है कि इसका जो 45-50 दिन के बाद, जब हमारा 60 दिन के बाद पौधा जब हम मकई तोड़ लेते हैं तो उसके बाद इसको हम ग्रीन फोडर यानी हरा चारा के रूप में व्यवहार कर सकते हैं। एक मकई और होता है जिसको हम लोग लावा मकई कहते हैं, उसमें अंबर एक मकई है, उसको आप लगा सकते हैं। इसके अलावा जो किसान भाई जानवर पालते हैं वो चारा के रूप में मकई लगा सकते हैं। उसमें एक किस्म है अफ्रीकन टॉल, एक किस्म चारा के लिए बहुत ही उपयुक्त है, इसकी उपज क्षमता भी बहुत ज़्यादा है। ये सब जो हमने पाँच छः मकई के बारे आप लोगों को बताया और उसका जो अनुशंसित किस्में बताया, उस पर किसान विशेष ध्यान दे और कोशिश करे कि यही सब किस्मों को लगा करके ज़्यादा से ज़्यादा उपज और मुनाफा कमा सकते हैं।
डॉक्टर साहब, आपने बिल्कुल सही कहा, झारखंड के किसान अब जागरूक हो चुके हैं और आप लोग बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के जो कृषि वैज्ञानिक हैं, जितने भी नए नए किस्मों का ईजाद कर रहे हैं, आप लोग शोध कर रहे हैं, उन किस्मों को वो अपने खेतों में प्रैक्टिकल के रूप में लगा रहे हैं। अभी आपने एक मकई का नाम बताया जो मुझे याद आया, बेबी corn. बेबी corn मकई इतना खाने में स्वादिष्ट है और तुम और मैंने कई जगह देखा है कि जो पौधा में लगा हुआ रहता है बेबी corn, उसको कच्चा भी तोड़ करके आप खाइएगा तो उसका बहुत ही ज़्यादा उसमें स्वाद मिलता है खाने में।
बिल्कुल सही बात बोला। अब बेबी corn में सबसे प्लस पॉइंट है ना कि जो डायबिटिक पेशेंट है उसके लिए फ़ायदेमंद है, जिसको कॉन्स्टिपेशन है उसके लिए फ़ायदेमंद है। तो हम तो किसान भाई को कहेंगे कि जैसा मार्केट आपका है उस सुविधा के अनुसार आप वैसा किस्म लगाइए, वैसा टाइप का मकई लगाइए, ताकि आप ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं।
डॉक्टर साहब, बेबी corn का तो डिमांड फाइव स्टार होटलों में हो रहा है। अब लोग बहुत प्रमुखता से इसको डिमांड करते हैं और इसकी मांग भी बहुत ज़्यादा है और इसी कारण से हमारे झारखंड के किसान भाई बेबी corn की भी खेती कर रहे हैं। ये बिल्कुल मैंने अपने आँखों से देखा है। तो जैसे जैसे आप लोग के माध्यम से हम अपने झारखंड के किसान भाइयों को जानकारी करवाते हैं और वो जागरूक हो रहे हैं और हमारे इस gaongiraw रांची दूरदर्शन कार्यक्रम के माध्यम से बहुत सारे किसान हमसे मिलते हैं, पूछते हैं, बात करते हैं, तो उनको हम बताते हैं और उसका वो फ़ायदा उठा रहे हैं। ये हम लोगों के लिए बहुत ही खुशी की बात है। जब हमने कोई कार्यक्रम किया है, यदि इसको किसी का फ़ायदा पहुंच रहा है तो इससे ज़्यादा खुशी की बात और क्या हो सकती है।
बिल्कुल सही बात है।
डॉक्टर साहब, मकई के रोपाई की क्या विधि है?
मकई की रोपाई का जो विधि है हम लोग लाइन में लगाएं। पहला पहला तो इसका बीज दर, बीज दर एक हेक्टेयर में 20 किलो बीज चाहिए, यानी एक एकड़ में 8 किलो बीज, वो हो गया। इसको लाइन से लाइन में लगाएं। एक कतार से दूसरे कतार की दूरी अगर हम बरसात में लगाते हैं तो 75 सेंटीमीटर में रखें, अगर हम गर्मा में या रबी में लगाते हैं तो 60 सेंटीमीटर रखें, और पौध से पौध की दूरी हम 15 से 20 सेंटीमीटर रखें। अगर इस तरह से हम मकई लगाएंगे तो नंबर ऑफ जो मकई का जो संख्या है, एक हेक्टेयर में मकई का संख्या है वो हमारा मैक्सिमम होगा और तो उससे हमको ज़्यादा उपज मिलेगा। तो मैं फिर एक बार बता देना चाहता हूँ, एक लाइन से दूसरे लाइन की दूरी अगर हाइब्रिड लगाते हैं तो 75 सेंटीमीटर और बरसात में लगाते हैं तो 75 सेंटीमीटर। अगर आप रबी या गर्मा में लगाते हैं तो 60 सेंटीमीटर और पौधे से पौधे के बीच की दूरी आप 15 से 20 सेंटीमीटर रखें।
डॉक्टर साहब, कभी ये सुखद आश्चर्य होता था कि लोग कहते थे कि धान बरसात के मौसम में होता है, मकई की खेती बरसात के मौसम में होता है, लेकिन अब समय और आप लोग जैसे वैज्ञानिकों ने ऐसा खोज निकाला है कि अब गर्मी के मौसम में धान की भी खेती की जा सकती है, मकई की भी खेती की जा सकती है और भी बहुत सारे ऐसे फसल हैं जिसकी खेती गर्मी के मौसम में भी की जा सकती है। ये सारा कुछ श्रेय जाता है बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के हमारे जो कृषि वैज्ञानिक हैं उनको, जो लगातार इस तरह की जानकारियाँ हमारे किसान भाइयों तक पहुंचाते हैं। डॉक्टर साहब, किसी भी फसल से अच्छी उपज लेने के लिए बीजोपचार करना बहुत ज़रूरी है, तो आप ये बताइए कि बीजोपचार कैसे करें?
हाँ, देखिए, बीज उपचार करने से हमारा 50 से 60 प्रतिशत जो भी हमारा रोग है वो ख़त्म हो जाता है। इसलिए बीज उपचार बहुत ही आम है। तो बीज उपचार करने से के लिए दो तीन जो दवाई है उसको हम लोग याद रखें, उसको हम लोग नोट भी कर लें। बेवेस्टिन पहला हो गया, दूसरा विटावेक्स, ये दो दवाई है जिसको हम लोग अढ़ाई से तीन ग्राम एक किलो बीज के लिए सफिशिएंट है। तो बीज उपचार करने के लिए करना क्या है, अगर हमको एक किलो मकई का बीज को उपचारित करना है तो अढ़ाई से तीन ग्राम दवा लेंगे, एक चुटकी पानी उसमें मिला देंगे और ऐसा बर्तन लेंगे हम जिसमें हमारा डेढ़ किलो बीज अटे, लेकिन हम लेंगे एक किलो बीज, और उसको बर्तन को या तो बर्तन का मुंह बंद करने का उपाय है तो कर लेंगे, अदरवाइज हम प्लास्टिक से उसका मुंह बंद करके उसके चुटकी में पानी मिलाने के बाद उसको पाँच मिनट तक हिलाएंगे, ऊपर नीचे ऊपर करने हिलाएंगे। कहने का मेरा मतलब हुआ कि बीज के ऊपर एक आवरण उस दवा का एक लेप लग जाए, यही बीज उपचार है।
अच्छा अच्छा।
उससे फ़ायदा क्या होता है? जैसे आप देखते होंगे जब हॉस्पिटल में बच्चा जन्म लेता है तो उसको डॉक्टर कई तरह का सुई दे देता है। सुई देने से क्या होता है उस कहता है कि ये डिप्थीरिया का है, ये हैजा का है। कहने का मतलब है कि हैजा का, डिप्थीरिया का उस पर जर्म्स डाल दिया गया उस बच्चे पर, यानी फ्यूचर में उस तरह का उसको रोग नहीं होगा।
एक तरह से कहा जाए डॉक्टर साहब इसको टीकाकरण कह सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, कहीं कहीं टीकाकरण भी हम लोग बोलते हैं बीज उपचारित को।
जी जी।
तो वो बीज उपचारित करने से क्या होता है कि कई तरह का जो रोग है, जो बीज जनित रोग होता है, यानी बीज से जन्म लेने वाला रोग, वो रोग का खात्मा वहीं हो जाता है।
जी बिल्कुल। वही समाप्त हो जाएगा।
तो उससे फ़ायदा क्या होता है? फ़ायदा ये होता है कि अगर हम पूरे खेत में अगर कीड़ा लग गया, कीड़ा अब मान लीजिए कोई बीमारी लग गया, तो पूरे खेत में हमको दवाई देना पड़ेगा, जिसका कॉस्ट ज़्यादा लग जाएगा और हमारा कॉस्ट ऑफ कल्टीवेशन यानी हमारा पूंजी ज़्यादा लग जाएगा।
लेबर ज़्यादा लग जाएगा।
और बीज उपचारित करने में क्या, ढाई ग्राम दवा लगा एक किलो बीज के लिए, तो ये बहुत ही सस्ता और सुगम तरीका है।
हाँ। बिल्कुल सही बात है।
तो इसलिए किसान भाइयों को कोई भी बीज, कोई भी तरह का फसल अगर हमको लगाना है तो बीज उपचारित करके ही लगाएँ, ताकि हम भविष्य में कम से कम 50% लोगों से छुटकारा पा सकें।
बिल्कुल सही कहा डॉक्टर साहब आपने कि किसी भी तरह की कोई भी फसल हो उसका बीजोपचार करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि सारा कुछ निर्भर करता है आपके बीज पर कि आपको कितनी उपज मिलेगी, उसका उत्पादन कैसा होगा।
बिल्कुल सही बात है।
तो डॉक्टर साहब अब आप ये बताइए कि इन पौधों में पोषक तत्व की मात्रा क्या होनी चाहिए?
हाँ, मकई में पोषक तत्वों का जो मात्रा है वो बहुत महत्वपूर्ण है।
महत्वपूर्ण अवस्था जी जी।
अगर हम हाइब्रिड की बात करते हैं तो 150 60 40 यानी 150 किलो नाइट्रोजन, 60 किलो फास्फोरस और 40 किलो पोटास। और अगर हम साधारण मकई की बात करते हैं तो उसमें 120 60 40 यानी 120 किलो नाइट्रोजन, 60 किलो फास्फोरस और 40 किलो पोटास देना है। ये तो देना है, लेकिन कैसे देना है, कब देना है, ये अहम सवाल है। तो किसान भाइयों को हम लोग बताना चाहते हैं कि लगाने के समय पूरा पोटास, पूरा फास्फोरस दे देना है और नाइट्रोजन का 40 प्रतिशत, यानी अगर 150 किलो नाइट्रोजन देना है तो 40 प्रतिशत यानी हमारा साठ साठ किलो नाइट्रोजन, पूरा साठ किलो फास्फोरस और पूरा चालीस किलो पोटास लगाने के समय दे देना है। और जो हमारा साठ प्रतिशत जो हमारा नाइट्रोजन बच जाता है उसको फिर दो पार्ट में हम बांट देंगे, तीस तीस प्रतिशत। वो तीस प्रतिशत देना है हमको जिसमें हमारा निकौनी वगैरह कर देते हैं और मट्टी चढ़ाते हैं उस समय। तो ये समय हमारा आता है पच्चीस से तीस दिन के बाद।
जी।
उसके बाद जो तीस प्रतिशत हमारा बच गया है नाइट्रोजन, वो देते हैं हम धनबल निकलने के समय, यानी जिस समय हमारा बाली निकलना होता है, जिस समय झाड़ निकलता है मकई का उस समय।
हम्म।
और इस समय हमारा आता है पचपन से साठ दिन के बाद।
जी।
ऐसा नाइट्रोजन का जो डोज है इसको स्प्लिट करके यानी बांट करके देने से क्या फ़ायदा होता है कि पोषक तत्व का ह्रास यानी उसका लॉस कम से कम होगा, क्योंकि नाइट्रोजन ज़मीन में जाते के साथ वो सात आठ दिन में उसका ह्रास हो जाता है, कुछ ज़मीन से नीचे चला जाता है लीच होकर के, कुछ वातावरण में गर्मी से उड़ जाता है और कुछ पौधा लेता है। तो हम चूँकि इसको तोड़ तोड़ के देंगे तीन बार में तो मैक्सिमम पौधा को हमारा मिलेगा। और अगर हम ज़्यादा पौधा को जो मिलेगा तो वो पौधा हमारा अपना पत्ती में, फल में और दाना में उसको कन्वर्ट कर देगा, यानी परिवर्तित कर देगा, तो स्वाभाविक है हमारा उपज बढ़ जाएगा। इसीलिए मकई के फसल में नाइट्रोजन का जो डोज है, पहला चालीस प्रतिशत लगाने के समय, जो बच गया उसका तीस प्रतिशत पच्चीस से तीस दिन के बाद, फिर जो बच गया वो तीस प्रतिशत जिसमें धनबल निकलने के पहले देना है। इस तरह से हम फर्टिलाइज़र का जो मैनेजमेंट करेंगे तो उससे ज़्यादा से ज़्यादा किसानों को फ़ायदा होगा।
डॉक्टर साहब, संक्षिप्त में गर्मी का मौसम है, सिंचाई कितनी बार करनी चाहिए?
देखिए, झारखंड के परिवेश में चूँकि हमारा बलुआही मिट्टी रहता है झारखंड के परिवेश में, तो ऐसा नहीं है कि हम दो बार चार बार सिंचाई करके छोड़ दें। जब मकई के फसल में देखा गया है कि जब देखिए कि नमी हमारा खेत का उड़ रहा हो तो हम उस पर सिंचाई कर दें। ये समय पाँच दिन के बाद भी आ सकता है, आठ दिन के बाद भी आ सकता है, दस दिन के बाद भी आ सकता है।
तो किसान भाई बहनों, आज आपने देखा और ख़ासकर इस गर्मी के मौसम में गर्मा मकई की खेती किस प्रकार की जाए, हमें उम्मीद है कि ये जानकारी आपके लिए काफ़ी लाभप्रद होगी। डॉक्टर सुनील कुमार जी, आज आप हमारे स्टूडियो में आए और हमारे झारखंड के किसान भाई बहनों को मकई की खेती के बारे में विस्तार से जानकारी दिया, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
किसान भाइयों को जोहार, नमस्कार।
जोहार।